नमस्कार, आज हम लोग डिस्कस करेंगे डर्मेटोलॉजी के एक बेसिक कॉन्सेप्ट्स पर। आज हम बात करेंगे स्किन के बेसिक एनाटॉमी और फिजियोलॉजी के बारे में। तो डर्मेटोलॉजी की शुरुआत हमारी स्किन की बेसिक समझ से होती है। इसमें स्किन में कितने लेयर्स होते हैं उसकी बात हमें सबसे पहले पता होना चाहिए। स्किन में टोटल एपिडर्मिस, डर्मिस और सबक्यूटेनियस फैट की लेयर होती है। स्किन स्किन जिसके थ्री लेयर्स हैं वो हमारी बॉडी का सबसे बड़ा सेंसरी ऑर्गन बनाता है, जिसका वेट करीब 4 केजी के आसपास, सरफेस एरिया 2 मीटर स्क्वायर और थिकनेस 0.3 mm से लेकर 3 mm तक होती है। ध्यान रखना है, सोल सबसे ज्यादा स्किन थिकन वहीं पर मिलते हैं, जबकि हमारे आईलिड्स पर सबसे पतली स्किन की लेयर होती है। तो इसकी थिकनेस 0.3 से लेकर 3 mm तक वैरी करती रहती है। एक बेसिक इंफॉर्मेशन है। इसके एनाटॉमिकल लेयर्स की बात करें, बेसिक Anatomy Of Skin की बात करें तो इसमें कौन-कौन से लेयर होंगे उसको देख लेते हैं। इसके लेयर्स में टोटल मैंने आपको बताया एपिडर्मिस होगा, फिर डर्मिस होगा और डर्मिस से नीचे सबक्यूटेनियस फैट की लेयर होगी। आप देख सकते हैं यहाँ जो एपिडर्मिस की लेयर है यह अपने आप में कई सारे लेयर्स से मिलकर के बनी हुई है। इसकी बेसिक लेयर है स्ट्रेटम जर्मिनेटिवम। स्ट्रेटम जर्मिनेटिवम ये इसकी बेसल लेयर है और इससे ऊपर कई सारे लेयर्स हमें मिलते हैं, जबकि इसके नीचे हम डर्मिस के लेयर को देख सकते हैं और डर्मिस से नीचे सबक्यूटेनियस लेयर्स होती हैं। यहाँ पर ब्लड की सप्लाई, नर्व्स और अपेंडेजेस जो भी हमें देखने को मिल रहे हैं ये डर्मिस के लेयर में देखने को मिलते हैं। चलिए अब इसके बाद समझने की कोशिश करते हैं एपिडर्मिस के लेयर्स को। एपिडर्मिस के फाइनर स्ट्रक्चर्स को जब देखें तो कौन-कौन सी लेयर्स मिलेंगे उसके बारे में अब बात कर लेते हैं। एपिडर्मिस में टोटल 5 लेयर्स होते हैं, जिसे एक कोड बना करके याद कर सकते हैं। Base shall generate lovely cells, base shall generate lovely cells. इस कोड को जब डिकोड करेंगे तो सारे लेयर्स के बारे में पता चल जाता है। स्ट्रेटम बेसेल, यह बेसल लेयर है। इसके बाद होता है स्ट्रेटम स्पाइनोसम। स्ट्रेटम स्पाइनोसम के ऊपर है स्ट्रेटम ग्रैनुलोसम। स्ट्रेटम ग्रैनुलोसम से ऊपर है स्ट्रेटम कॉर्नियम। तो टोटल यहां पर बेसेल, स्पाइनोसम, फिर ग्रैनुलोसम, फिर कॉर्नियम, इस तरीके की लेयर्स मिलती हैं। कुछ जगहों पर पाम एंड सोल्स पर स्ट्रेटम ल्यूसिडम भी मिल सकता है। यह एडिशनल लेयर है जो हर जगह प्रेजेंट नहीं होगा। स्ट्रेटम बेसेल, यह डिवाइडिंग सेल्स हैं जो कि कॉल्यूमिनर शेप की यहां पर नजर आ रही हैं। इससे ऊपर स्पाइनोसम, स्ट्रेटम स्पाइनोसम की लेयर है जो कि इंटरसेलुलर।
अटैचमेंट रखती है जो डेस्मोसोम्स कहलाती है। Intercellular attachment of stratum spinosum desmosomes कहलाते हैं। ये डेस्मोसोम्स स्पाइंस के जैसे नजर आते हैं, इसलिए इस लेयर को स्ट्रेटम स्पाइनोसम कहते हैं। इसके ऊपर की लेयर स्ट्रेटम ग्रैनुलोसम है। स्ट्रेटम ग्रैनुलोसम ग्रैनुलर होता है, इसमें केराटोहाइलिन ग्रैन्यूल्स पाए जाते हैं। स्ट्रेटम ग्रैनुलोसम में केराटोहाइलिन ग्रैन्यूल्स पाए जाते हैं। इस लेयर में लैमिलर बॉडीज पाई जाती हैं। तो इसमें केराटोहाइलिन ग्रैन्यूल्स के अलावा लैमिलर बॉडीज भी पाई जाती हैं और ये लैमिलर बॉडीज ऑडलैंड बॉडीज भी कहलाती हैं। Odland bodies, bodies lamellar bodies पर क्वेश्चन पूछा गया है। ये बॉडीज लिपिड को सिंथेसाइज करते हैं और ये केराटिनोसाइट से फिर बाहर निकलते हैं। तो ये लेयर जो कि स्ट्रेटम ग्रेनुलोसम में आ, हम देखने को पा रहे हैं कुछ ग्रेन्यूल्स, ये केराटोहाइलिन ग्रेन्यूल्स लैमिलर बॉडीज को रखते हैं। और ध्यान रखने वाली बात यह है कि बेसल लेयर से लेकर के स्पाइनोसम के लेयर से लेकर के ग्रेनुलोसम के लेयर से लेकर के कॉर्नियम के लेयर तक एक्चुअल में जो इसकी मेजर मेजॉरिटी ऑफ सेल है वो केराटिनोसाइट्स अपने शेप में ऊपर की ओर बढ़ते हुए परिवर्तन कर रही है और यहां तक पहुंचते पहुंचते ये अपने भीतर कुछ बॉडीज रखती है जिसे केराटोहाइलिन ग्रेन्यूल्स, लैमेलर बॉडीज कहते हैं। और इनके ग्रेन्यूल्स का नाम पूछा गया है, लैमेलर बॉडीज और लैंड बॉडीज के बारे में पूछा गया है। और ये लैमेलर बॉडीज लिपिड को सिंथेसाइज करते हैं। ये केराटिनोसाइट्स जो दिख रही हैं ये सारे के सारे केराटिनोसाइट्स से दिखाए गए हैं। ये इसकी बेसिक लेयर्स में जो भी सेल्स आपको नजर आ रही हैं ये केराटिनोसाइट्स हैं। ये ऊपर की ओर बढ़ते हुए जैसे जैसे मैच्योर होती जा रही है इनका शेप बदलता जा रहा है। लेकिन यहां पर पहुंच करके आप देखेंगे ये जो लिपिड की सिंथेसिस कर रहे हैं इसके भीतर के ऑडलैंड बॉडीज ये केराटिनोसाइट से बाहर की ओर निकलते हैं और ये सेल्स को, केराटिनोसाइट्स को एक दूसरे से चिपके रखने में मदद करते हैं। इस वजह से स्ट्रेटम ग्रेनुलोसम के लेयर काफी हद तक वाटर प्रूफिंग लेयर के जैसा काम करती है, क्योंकि अपने बाहर लिपिड नेचर का एक सब्सटेंस रिलीज करती है। ये लेयर सोरियासिस में या फिर इक्थियोसिस वल्गैरिस में गायब हो जाती है, ये लेयर नहीं पाई जाती है। इस वजह से हम सोरियासिस और इक्थियो वल्गैरिस में इस लेयर की माइक्रोस्कोपिक व्यू में एब्सेंस पाएंगे। बात करें इससे ऊपर के लेयर की तो इससे ऊपर होता है स्ट्रेटम कॉर्नियम। इससे ऊपर जो स्ट्रेटम कॉर्नियम है वो सबसे थिकेस्ट लेयर होता है। अब यहीं से क्वेश्चन पूछ सकते हैं, थिनेस्ट लेयर कौन सी है? सिंगल लेयर्ड है, स्ट्रेटम बेसिल को हम कह सकते हैं एक ही लेयर है, जबकि थिकेस्ट लेयर जो नहीं नजर आ रहा है, लेकिन आप देखिए मल्टीपल लेयर की बनी हुई स्ट्रेटम कॉर्नियम इसकी थिकेस्ट लेयर है। यहां तक पहुंचते पहुंचते सेल्स मैच्योर हो जाती हैं और इसका न्यूक्लियस समाप्त हो चुका होता है। ये लेयर्स काफी टाइटली पैक्ड होती हैं क्योंकि इसके नीचे ही आपको मैंने बताया ना कुछ लिपिड लाइक सब्सटेंसेस रिलीज होते हैं जो धीरे धीरे सेल्स को एक दूसरे के साथ चिपका करके बहुत ही वाटर लेयर बनाते हैं और अब सेल्स के भीतर का न्यूक्लियस भी समाप्त हो चुका होता है। इसका फायदा ये होता है कि माइक्रोब्स स्किन के भीतर एंटर नहीं कर सकते हैं। ये वाटरप्रूफ लेयर बनाते हैं, माइक्रोब्स बाहरी एनवायरनमेंट से हमारे बॉडी में नहीं पहुंच सकते हैं और इस वजह से यह बैरियर लाइक फंक्शन दर्शाता है। हम जो भी बात आपसे डिस्कस कर रहे हैं वो जेपी ब्रदर्स का रिव्यू ऑफ डर्मेटोलॉजी जब आप पढ़ेंगे तो उसमें काफी हद तक आपको थियोरेटिकल कॉन्सेप्ट्स बनाने में मदद मिल जाएगी। चलिए एक और इमेज के माध्यम से इस पूरी की पूरी प्रोसेस को डिटेल में समझने की कोशिश करते हैं। तो हम यहां पर स्टार्ट करते हैं स्ट्रेटम बेसल से, फिर उसके बाद स्ट्रेटम स्पाइनोसम, फिर स्ट्रेटम ग्रेनुलोसम, फिर स्ट्रेटम ल्यूसिडम जो कभी-कभी मिलता है पाम एंड सोल्स पर, और सबसे बाहर होता है स्ट्रेटम कॉर्नियम। यहां पर माइक्रोस्कोपिक लेवल पर, हिस्टोलॉजिकल लेवल पर कैसे सेल्स अरेंज्ड होंगे और यहां से केराटिनोसाइट्स कैसे ऊपर की ओर पहुंचते हुए अपने भीतर मॉर्फोलॉजिकल चेंजेस लाती हैं, उन सारी चीजों के बारे में हम डिस्कस करेंगे। यहां पर बेसल लेयर पर हम कई तरीके के सेल्स के बारे में पढ़ेंगे, लेकिन इसमें इंपॉर्टेंट है केराटिनोसाइट्स। केराटिनोसाइट्स जैसे जैसे ऊपर बढ़ते जाएंगे वैसे वैसे ग्रेजुअली उनके न्यूक्लियस का लॉस होता जाएगा और इनमें केराटिनाइजेशन बढ़ता जाएगा। केराटिनाइजेशन क्या होता है, क्यों जरूरी होता है, उसको हम देखेंगे। आप देखिए स्ट्रेटम बेसेल, स्ट्रेटम बेसेल से ऊपर जब केराटिनोसाइट्स से बनी हुई ये लेयर है, यहाँ के केराटिनोसाइट्स जब ऊपर की ओर पहुंचते हैं तो एक दूसरे के साथ टाइटली पैक्ड होना शुरू कर देते हैं। बेसेल सेल्स को डिवाइड कर करके केराटिनोसाइट्स को या बेसल सेल्स को डिवाइड कर करके ऊपर की ओर भेजता रहता है। जब ये स्पाइनोसम की लेयर जो आप देख रहे हैं यहां पर, यही सेल्स जब ऊपर पहुंचते हैं तो हेक्सागोनल शेप के टाइटली पैक्ड सेल्स के रूप में ये नजर आते हैं और इन्हें जोड़ने के लिए डेस्मोसोम्स इन्हें एक दूसरे के साथ जोड़ने का काम करता है। अब अगर ये सेल्स जिनमें डेस्मोसोम्स का अटैचमेंट ना पाया जाए तो क्या होंगी, ये सेल्स एक दूसरे से अलग हो सकती हैं। यह एक प्रॉब्लम होगा जिसके बारे में हम आगे डिस्कस करेंगे। ऊपर की ओर बढ़ते हुए इन सेल्स की मैच्योरिटी बढ़ती जाती है और इसमें केराटिनाइजेशन की आवश्यकता पड़ती है। केराटिनाइजेशन जो कि स्ट्रेंथ देने के लिए केराटिनोसाइट्स में जरूरी होता है। केराटिनाइजेशन आप देखें तो स्ट्रेटम बेसल के लेयर पर बहुत कम होगा। जैसे जैसे ये सेल्स ऊपर की ओर बढ़ती जाएंगी केराटिनाइजेशन की ज्यादा से ज्यादा आवश्यकता पड़ती है। मैक्सिमम केराटिन आपको स्ट्रेटम कॉर्नियम के लेयर तक पहुंचते हुए मिल जाता है। बेसल लेयर पर केराटिन की मात्रा कम होती है। केराटिनाइजेशन देखिए धीरे धीरे ऊपर की ओर बढ़ता जा रहा है। ऊपर की ओर बढ़ते हुए इन लेयर्स में धीरे धीरे करके न्यूक्लियस भी समाप्त होने लगता है। जैसे जैसे ऊपर ये केराटिनोसाइट्स बढ़ते जाएंगे इनका न्यूक्लियस समाप्त हो जाता है, सेल्स फ्लैट हो जाती हैं और वाटरप्रूफ होने लगती हैं। ऐसा केराटिनोसाइट्स के द्वारा कुछ प्रोटीन लिपिड लिपिड नेचर के सब्सटेंसेस के रिलीज किए जाने की वजह से होता है, जो इनके भीतर के लैमेलर बॉडीज सिंथेसाइज करती हैं। ये हो गया केराटिनोसाइट्स के बारे में जानकारी। केराटिनोसाइट्स कहां से स्टार्ट होता है? स्ट्रेटम बेसल से, और ये ऊपर की ओर बढ़ते हुए चलता रहता है और इस पूरी प्रक्रिया में बेसल लेयर से चलते हुए ऊपर तक पहुंचने में 28 डेज का समय लगता है। ये बेसल लेयर से ऊपर चलते हुए, ये मल्टीप्लाई करते हुए ऊपर तक पहुंचते हैं और इस पूरी प्रक्रिया में 28 डेज का समय लगता है। नेक्स्ट बेसल लेयर में एक और सेल्स है जिसे हम मेलानो, मेलानोसाइट्स कहते हैं। ये मेलानोसाइट्स न्यूरल क्रेस्ट से डिराइव्ड होते हैं, ये मेलानिन को प्रोड्यूस करते हैं और इनमें जो मेलानिन प्रोड्यूस होता है वो मेलानोसोम्स के भीतर पैक्ड रहता है। इनमें फिंगर लाइक प्रोसेसिंग होती है। ये फिंगर लाइक प्रोसेसेस रखते हैं जिसके द्वारा अपने भीतर के मेलानिन को केराटिनोसाइट्स को ट्रांसफर करते हैं, यानी कलर प्रोडक्शन का काम मेलानोसाइट्स का होता है और ये अपने फिंगर लाइक प्रोसेस के द्वारा केराटिनोसाइट्स तक अपने से सिंथेसाइज किए जाने वाले मेलानो मेलानिन पिगमेंट्स को ट्रांसफर करते रहते हैं। मेलानिन पिगमेंट को जब ये ट्रांसफर करते हैं तो कुछ ऑर्गेनल के भीतर, कुछ पैकेजिंग बॉडीज के भीतर रखते हैं जिसको मेलानोसोम्स कहते हैं, जो मेलानोसाइट्स के भीतर पाया जाता है। एक मेलानोसाइट्स करीब 36 केराटिनोसाइट्स तक अपना मेलानिन ट्रांसफर कर सकता है। ध्यान रखना है, चाहे इंग्लिश मैन हो या हमारे जैसे ब्रिटिश कॉम्प्लेक्शन के लोग हों, यानी गोरे लोग हों या हमारे जैसे लोग हों या फिर अफ्रीकन लोग हों, सभी में मेलानोसाइट्स तो उतने ही होते हैं, लेकिन स्किन का कलर इस बात पर डिपेंड करता है कि मेलानोसाइट्स के भीतर मेलानिन कितना बन रहा है। यानी मेलानोसाइट्स सभी में कांस्टेंट रहते हैं, लेकिन मेलानिन कितना बन रहा है यह तय करेगा कलर स्किन का कैसा होगा। मेलानिन कितना बन रहा है, मेलानिन की पैकेजिंग जो की जा रही है मेलानोसोम्स में, उसकी संख्या और उसका साइज कितना है, इस पर डिपेंड करेगा। और जो बन रहा है, जो पैकेज हो रहा है, वो कितने केराटिनोसाइट्स तक ट्रांसफर किया जा रहा है, यह तय करेगा स्किन के कलर को। और आप याद रखिएगा, कभी भी स्किन का कलर मेलानोसाइट्स के नंबर पर डिपेंड नहीं करता है। इसके भीतर जो मेलानिन की सिंथेसिस है, पैकेजिंग है और जो ट्रांसफर है, यह तय करेगा स्किन का टोन, स्किन का कलर कैसा होगा। एक मेलानोसाइट्स 36 केराटिनोसाइट्स तक अपने 36 केराटिनोसाइट्स के टच में रहता है और 36 केराटिनोसाइट्स को कलर प्रोवाइड करता है। तो इस तरीके से हम लोगों ने बेसल की एक केराटिनोसाइट्स की लेयर, दूसरी मेलानोसाइट्स की लेयर के बारे में देखा। मैंने आपको बताया कि ये स्ट्रेटम बेसल से ऊपर जाते हुए स्ट्रेटम स्पाइनोसम तक पहुंचते हैं और सेल्स स्ट्रेटम स्पाइनोसम तक पहुंचते पहुंचते टाइटली पैक्ड होना शुरू हो जाती हैं और इनकी पैकेजिंग डेस्मोसोम्स की मदद से होता है। अगर ये डेस्मोसोम्स एक दूसरे के इंटरकनेक्शन को छोड़ दें तो।
ऐसा एक्जिमा में हमें देखने को मिलता है। इंटरसेलुलर यहां पर इडिमा होने लगता है। एक्जिमा के मामलों में हम देखेंगे किस तरीके से डेस्मोसोम्स का कनेक्शन टूट जाने की वजह से एक्जिमेटस हमें चेंजेस देखने को मिलते हैं। एकेंथोलिसिस एक ऐसी ही प्रक्रिया है जिसमें डेस्मोसोम्स के बीच का कोहेशन यहां पर लॉस होने लगता है। एकेंथोलिसिस का मतलब होता है इंटरसेलुलर कनेक्शन का लॉस होना, जो कि खासतौर पर इंटरसेलुलर का मतलब डेस्मोसोम्स का कनेक्शन यहां पर लॉस होना, और ऐसी प्रक्रिया जो कि पैम्फिगस वल्गैरिस में हमें देखने को मिलेगी, इस बारे में हम आगे चर्चा करेंगे। तो एकेंथोलिसिस हमें कहां मिलता है? पैम्फिगस वल्गैरिस में। इसके साथ ही साथ हम देखेंगे डेस्मोसोम्स के अलावा हेमीडेस्मोसोम्स के बारे में। हेमीडेस्मोसोम्स स्ट्रेटम बेसेल को यहां पर देखा जा सकता है। हेमीडेस्मोसोम्स स्ट्रेटम बेसेल को या केराटिनोसाइट्स जो यहां पर पाए जाते हैं उनको एक्स्ट्रा सेलुलर मटेरियल से जोड़ने के लिए मदद करता है। हेमीडेस्मोसोम्स का डिटेल स्ट्रक्चर आगे हम डिस्कस करेंगे, बस इतना समझ लीजिए स्ट्रेटम बेसेल के केराटिनोसाइट्स को एक्स्ट्रा सेलुलर मटेरियल से जोड़ने के लिए हेमीडेस्मोसोम्स होता है। ये डेस्मोसोम्स के जैसे ही होते हैं, लेकिन स्ट्रेटम बेसेल के केराटिनोसाइट्स को एक्स्ट्रा सेलुलर मटेरियल से जोड़ने के लिए इनका इंपॉर्टेंस होता है। ऊपर की ओर बढ़ते हुए रहने से इन लेयर्स में केराटिनाइजेशन बढ़ाया जाता है, इस बात की जानकारी हमें है। और अब तक हम लोगों ने केराटिनोसाइट्स के बारे में पढ़ा, मेलानोसाइट्स के बारे में पढ़ा। एक और सेल्स है जो लैंगरहैंस सेल्स है, उसके बारे में भी देख लेते हैं। यह बोन मैरो से डिराइव्ड होता है और Langerhans cells antigen presenting cells हैं, एंटीजन प्रेजेंटिंग सेल्स हैं और ये आपस में इंटरकनेक्शंस नहीं बनाते हैं। आप देखें ये इंडिपेंडेंट एग्जिस्टेंस रख रहा है, जबकि केराटिनोसाइट्स एक दूसरे से जुड़ करके इंटरकनेक्शंस बनाते हैं। ये इंडिपेंडेंट है। इसका मकसद सिर्फ ये होता है कि कोई भी बाहरी चीज आती है तो उसको अपने सरफेस पर प्रेजेंट करना। इसके भीतर tennis racket shape Birbeck's granules पाए जाते हैं। Birbeck's granules tennis racket shapes के इसके भीतर होते हैं। सवाल सीधे पूछा जा सकता है बर्बैक्स ग्रेन्यूल कहां पर मिलता है। इसके बाद थोड़ा सा और ऊपर चलते हैं स्ट्रेटम ग्रेनुलोसम के बारे में मैंने आपको बताया है। ये लेयर ऊपर की ओर बढ़ती हुई जब स्ट्रेटम ग्रेनुलोसम तक पहुंचती हैं तो इसके भीतर केराटिनाइजेशन काफी हद तक बढ़ा हुआ होता है। आप यहां पर देखें थोड़ा केराटिनाइजेशन है, यहां पर देख रहे हैं बहुत सारा केराटिनाइजेशन है। इस केराटिनाइजेशन की प्रोसेस में यहाँ केराटोहाइलिन ग्रेन्यूल्स प्रॉपर दिखने लगे हैं और इनको जोड़ने के लिए फ्लैग्रिन इंटरकनेक्शन का काम करते हैं। तो आप देख सकते हैं केराटोहाइलिन ग्रेन्यूल्स जो कि केराटिनाइजेशन के बाद बन रहे हैं, इनको जोड़ने के लिए फिलाग्रिन प्रोटीन्स इनको जोड़ने का काम करती हैं। इसमें लिपिड नेचर के सब्सटेंसेस फॉर्म किए जाते हैं जो कि रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है ऑडलैंड बॉडीज या लैमेलर बॉडीज की। ये बॉडीज अपने भीतर से कुछ ट्राइग्लिसराइड्स या कोलेस्ट्रॉल लाइक सब्सटेंसेस को रिलीज करते हैं, जो कि इसे वाटर प्रूफ बनाने का काम करता है। स्ट्रेटम ल्यूसिडम कहीं कहीं पाया जाता है और स्ट्रेटम कॉर्नियम सबसे बाहरी लेयर होती है। यहां तक पहुंचते पहुंचते न्यूक्लियस समाप्त तो हो चुका होता है। लेकिन अगर सेल्स तेजी से डिवाइड करते हुए ऊपर तक पहुंचते हैं तो सोरियासिस जैसे मामलों में बेसल सेल्स बहुत तेजी से डिवाइड करते हैं, इसलिए बेसल सेल्स जो स्ट्रेटम कॉर्नियम तक पहुंचते हैं वो बहुत जल्दी पहुंच जाते हैं, इसलिए इन्हें पूरा मैच्योर होने का समय नहीं मिलता है और इनमें न्यूक्लियस स्ट्रेटम कॉर्नियम तक पहुंचते पहुंचते भी रिटेन रहता है। यह प्रक्रिया पैराकेराटोसिस कहलाती है। पैराकेराटोसिस कहां पड़ता, कहां मिलता है, इसको सीधे तौर पर क्वेश्चन में पूछा जा सकता है। सोरियासिस में होता है और इसमें सेल्स बहुत तेजी से डिवाइड करती हैं, इसलिए उनका न्यूक्लियस रिटेन रहता है। बात करते हैं इंडिविजुअल लेयर्स की, एक बार फिर से समराइज कर लेते हैं। जर्मिनेटिव लेयर की, स्ट्रेटम बेसल लेयर की, हम सारी चीजों को एक बार रिकॉल कर लेते हैं। स्ट्रेटम बेसल या स्ट्रेटम जर्मिनेटिवम, जिसके बारे में मैंने दिखाया था, कॉलमनर शेप की सेल्स होती हैं, ये खंभे के जैसा पैलिसेड सेल्स की लेयर होती हैं और इन सेल्स के बीच में जो बेसल लेयर में सेल्स मैंने आपको दिखाया था वहां पर केराटिनोसाइट्स थी। जर्मिनेटम, जर्मिनेटिव लेयर में केराटिनोसाइट्स तो थी ही और इसके बीच बीच में मेलानोसाइट्स था जो कि मेलानिन को प्रोड्यूस करने की रिस्पॉन्सिबिलिटी रखते हैं। नेक्स्ट लेयर स्ट्रेटम स्पाइनोसम का था। स्ट्रेटम स्पाइनोसम जो कि अब धीरे धीरे फ्लैट होने की वजह से थोड़ा सा फ्लैट शेप का नजर आता है, जहां बेसल सेल्स पर केराटिनोसाइट्स क्यूबाइड कॉलमनर थी, अब स्पाइनोसम तक पहुंचते पहुंचते वो फ्लैट होने लगेंगी, लेकिन ये ग्रेजुअल चेंजेस होगा, इसीलिए डीपर पार्ट्स की लेयर ग्रेजुअली क्यूबाइडल होने लगती हैं और क्यूबाइडल से होते हुए ये फ्लैटर होने लगती हैं और जैसे जैसे ये ग्रेनुलर लेयर तक पहुंचेंगी, ऊपरी लेयर तक पहुंचेंगी, ये काफी हद तक फ्लैट हो जाती हैं। स्पाइनोसम में मैंने आपको बताया था ये सेल्स एक दूसरे से इंटरकनेक्ट रहती हैं, अटैच्ड रहती हैं डेस्मोसोम्स के द्वारा और इस लेयर में स्ट्रेटम स्पाइनोसम में मैंने आपको लैंगरहैंस सेल्स, अब ये जो लैंगरहैंस सेल्स हैं ये स्ट्रेटम स्पाइनोसम में ही पाए जाते हैं और इनके एंटीजन प्रेजेंटिंग फंक्शन की वजह से इनका इम्यूनोलॉजिकल फंक्शन होता है। हम जानते हैं ना लैंगरहैंस सेल्स क्या होते हैं, एंटीजन प्रेजेंटिंग सेल्स होते हैं। स्ट्रेटम स्पाइनोसम से और बाहर की ओर चलें तो स्ट्रेटम ग्रेनुलोसम होता है, इसमें केराटोहाइलिन ग्रेन्यूल्स प्रेजेंट होते हैं जो कि एक दूसरे से अटैच्ड रहने के लिए फिलेग्रिन के द्वारा ये जुड़े रहते हैं, फिलेग्रिन प्रोटीन्स के द्वारा जुड़े रहते हैं। इनमें ऑडलैंड्स बॉडीज पाए जाते हैं जो लिपिड के नेचर के होते हैं, ट्राइग्लिसराइड्स होते हैं। केराटिनो, केराटोहाइलिन ग्रेन्यूल्स की प्रेजेंस जैसे जैसे होने लगती है वैसे वैसे एपिडर्मल सेल्स में केराटिनाइजेशन की प्रोसेस पूरी होने लगती है। तो presence of keratinohyalin granules is the first visible stage of the beginning of the process of keratinization of the epidermal cells. और ये लेयर अपने आप में वाटर प्रूफिंग फंक्शन।
रखती है, ये वाटरप्रूफ लेयर होती है। ग्रेनुलर लेयर के ऊपर अब हम चलें तो सबसे बाहर की ओर स्ट्रेटम कॉर्नियम के बारे में हम लोगों ने पढ़ा। ये fine anuclear keratinised elongated cells होती हैं और ये केराटिन की प्रेजेंस के द्वारा एक दूसरे से जुड़ करके वाटरप्रूफ लेयर बनाती हैं। इस तरीके से एपिडर्मिस के सारे लेयर्स के बारे में हम लोगों ने पढ़ लिया। अब बात करते हैं एपिडर्मिस से और भीतर चलने की। हम बात करते हैं डर्मिस की। डर्मिस, डर्मिस और उससे नीचे सबक्यूटेनियस फैट की लेयर आप यहां पर देख सकते हैं। एक और इमेज की मदद से हम देखने की कोशिश करेंगे किस तरीके से स्ट्रेटम कॉर्नियम यहां पर होगा, ल्यूसिडम होगा, ल्यूसिडम कुछ लेवल पर ही मिलता है वरना ग्रेनुलोसम होगा, स्पाइनोसम होते हैं, स्ट्रेटम बेसेल होते हैं। ये लेयर हमारे स्किन के है। स्किन के भीतर जब हम चलेंगे तो डर्मिस की लेयर होती है। डर्मिस की लेयर फर्दर दो पार्ट्स में डिवाइडेड होती है। यहाँ पर डर्मिस की लेयर के दो पार्ट्स आप देख सकते हैं, पेपिलरी लेयर और रेटिकुलर लेयर को। इसमें हेयर्स को दिखाया गया है। हेयर्स के बारे में आगे हम डिस्कस करेंगे और ये डर्मिस की लेयर ही अपने भीतर ब्लड वेसल्स की सप्लाई दर्शा रही है। यहीं पर नर्व्स की सप्लाई भी होती है। तो डर्मिस और एपिडर्मिस के जंक्शन पर डर्मो एपिडर्मल जंक्शन होता है, उसका अपना एक इंपॉर्टेंस होता है जिसको हम नेक्स्ट लेक्चर में आपके साथ चर्चा करेंगे। इस बेसल लेयर और डर्मिस के बीच में किस तरीके का डर्मो एपिडर्मल जंक्शन बनेगा उसको हम बाद में चर्चा करेंगे। ध्यान में रखना है ये पेपिलरी लेयर जो कि पेपिला के रूप में यहां पर नजर आ रहा है और रेटिकुलर डर्मिस जो कि रेटिकुलर फाइबर्स जो कोलेजन वन और कोलेजन थ्री के फाइबर्स और इलास्टिक फाइबर्स के साथ बना हुआ नजर आता है, उसको यहां पर देखा जा सकता है। डर्मिस में कौन कौन सी लेयर्स हैं? डर्मिस में अपर डर्मिस में पेपिलरी लेयर होती है और लोअर डर्मिस में रेटिकुलर लेयर होती है। ये कोलेजन बंडल की बनी हुई होती है। Hairs, glands, muscles, vessels, nerves, nerves ending ये सभी के सभी डर्मिस में ही लोकेटेड होते हैं। डर्मिस में ये सारे अपेंडेजेस जो आपको नजर आ रहे हैं इसके बारे में वन बाय वन हम आपके साथ डिस्कस करेंगे। ओवरऑल एपिडर्मिस में कितने सेल्स मिले उनके बारे में देख लेते हैं। एपिडर्मिस में जो लेयर्स काफी इंपॉर्टेंट है उसमें केराटिनोसाइट्स जो मोस्ट अबंडेंट सेल्स है जो एपिडर्मिस में 90% तक पाई जाती है। इसके बाद मेलानोसाइट्स के बारे में हम लोगों ने डिस्कस किया, हम लोगों ने बात किया लैंगरहैंस सेल्स के बाद, लैंगरहैंस सेल्स के बारे में और मर्कल सेल्स जिसके बारे में बताया नहीं है। ये Merkel cells actually slow adapting touch receptors रखते हैं। वन बाय वन अब सभी लेयर्स को देखने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले हम मेलानोसाइट्स की बात करेंगे। केराटिनोसाइट्स के बारे में हम लोग चर्चा कर चुके हैं। मेलानोसाइट्स की बात करते हैं। मेलानोसाइट्स जो न्यूरल क्रेस्ट सेल से डिराइव्ड होता है या स्ट्रेटम बेसेल में ही पाया जाता है। इसकी जिम्मेदारी मेलानिन पिगमेंट्स को सिंथेसाइज करने की होती है और ये पिगमेंट्स डेंड्राइटिक प्रोसेस के द्वारा केराटिनोसाइट्स को ट्रांसफर करता है। मेलानिन पिगमेंट्स को अपने डेंड्राइटिक प्रोसेस के द्वारा केराटिनोसाइट्स तक ट्रांसफर करता है। इस पूरी प्रक्रिया को एक इमेज के माध्यम से देखने की हम कोशिश करें। आप देखिए ये है केराटिनोसाइट्स। केराटिनोसाइट्स आप देखिए ये है केराटिनोसाइट्स। इस केराटिनोसाइट्स में मेलानिन पिगमेंट को भरा जा रहा है, मेलानिन पिगमेंट को डाला जा रहा है। इसको मेलानिन पिगमेंट को बनाने की जिम्मेदारी थी मेलानिन, मेलानोसाइट्स की। ये मेलानोसाइट्स अपने भीतर मेलानोसोम्स रखता है, मेलानोसाइट्स अपने भीतर रखता है मेलानोसोम्स, और मेलानोसोम्स मेलानिन पिगमेंट्स को मेलानो, केराटिनोसाइट्स तक ट्रांसफर करते हैं। ये एक बेसिक स्ट्रक्चर है जिसकी चर्चा हम कर चुके हैं। नेक्स्ट लैंगरहैंस सेल्स जो स्ट्रेटम स्पाइनोसम के लेयर में पाई जाती है, इसमें टेनिस रैकेट शेप के सेल्स होते हैं जो बोन मैरो से डिराइव्ड होते हैं। बोन मैरो से derived tennis racket shaped Birbeck's granule रखते हैं। ये tennis racket shapes Birbeck's granule इनके भीतर पाए जाते हैं। ऐसी फाइंडिंग माइक्रोस्कोपिक लेवल पर की जाती है। ये स्ट्रेटम स्पाइनोसम में पाए जाने वाली सेल्स हैं जो एंटीजन प्रेजेंटिंग सेल्स के रूप में काम करती हैं। इनमें बिरबैक्स ग्रेन्यूल पाए जाते हैं जो टेनिस रैकेट के शेप के होते हैं। हम यहाँ पर देख सकते हैं टेनिस रैकेट के शेप्स के इसमें बिरबैक्स ग्रेन्यूल को। लैंगरहैंस सेल्स के बाद मर्केल सेल्स की बात करते हैं जो न्यूरल क्रेस्ट ओरिजिन का होता है। यह स्किन के थिक स्किन में पाया जाता है, इसलिए हमने इसके बारे में ज्यादा डिस्कस नहीं किया। मैंने आपको बताया ये स्लोली एडेप्टिव सेल्स हैं, इनका सेंसरी फंक्शन होता है। स्किन पर कुछ अपने अपेंडेजेस भी जुड़े हुए होते हैं, hair, sebaceous gland, sweat gland, nails होते हैं, जिनके बारे में हम आगे वन बाय वन चर्चा करेंगे। स्किन का बैरियर फंक्शन कैसे काम करता है उसको एक बार हम समझने की कोशिश करें तो इसकी शुरुआत केराटिनोसाइट्स के अपनी स्पेशल प्रॉपर्टीज से होती है। हम इसके लिए इस इमेज की मदद लें तो इसमें हम देख पाएंगे केराटिनोसाइट्स एक दूसरे से चिपकने के लिए ग्लू लाइक सब्सटेंस जो कि लिपिड नेचर का होता है उसे सिक्रीट करते हैं। यह ऐसा लग रहा है जैसे हमारे घरों में ब्रिक्स को जोड़ने के लिए सीमेंट्स जैसे काम करती हैं, वैसे ही यहां पर इनके बीच में एक अटैचमेंट है जो लिपिड नेचर का ग्लू लाइक सब्सटेंस की वजह से है। यह ग्लू लाइक सब्सटेंस कैसे रिलीज हो रहा है उसको देखने की जरूरत है। आप देखेंगे ये है हमारा स्ट्रेटम स्पाइनोसम की लेयर और ऊपर की ओर, ऊपर की ओर है ग्रेनुलोसम की लेयर। आप यहां पर देख सकते हैं लैमेलर बॉडीज डेवलप हो रही हैं। ये लैमेलर बॉडीज या ऑडलैंड बॉडीज जिसे कहते हैं, ऑडलैंड बॉडीज या lamellar bodies proteinaceous sorry lipid nature के सब्सटेंसेस को डेवलप करते हैं और ये जैसे जैसे सेल्स ट्रांसफॉर्म होती हैं ग्रेनुलर लेयर में या स्ट्रेटम ग्रेनुलोसम के सेल्स के रूप में जब ये मैच्योर होने लगती है, यही सेल्स इस रूप में जब आती हैं तो इसके भीतर जो लैमेलर बॉडीज हैं, जो केराटिनोसाइट्स के भीतर, केराटिनोसाइट्स के भीतर जो लैमेलर बॉडीज दिख रही हैं, ये शेप भी बदलेंगी और इसका फंक्शन भी बदलेगा। तो आप देखें केराटिनोसाइट्स जो स्ट्रेटम स्पाइनोसम के भीतर था, जब वो ग्रेनुलोसम के लेयर में केराटिनोसाइट्स पहुंचता है, थोड़ा और मैच्योर होता है, तो लैमेलर बॉडीज धीरे धीरे डाइजेस्ट होने लगता है। लैमेलर बॉडीज धीरे धीरे डाइजेस्ट होती हैं, इनके आउटर कवरिंग डिग्रेड करके इनके भीतर का जो भी फ्री फैटी एसिड्स और सिरामिड्स होते हैं वो रिलीज किए जाने शुरू कर दिए जाते हैं। बात समझ रहे हैं? यही सेल्स जो लैमेलर बॉडीज अपने भीतर पैकेज्ड करके फैटी एसिड्स और सिरामिड्स को रखे हुए हैं, जब ये ऊपर की ओर पहुंचता है तो इसके भीतर के फैटी सब्सटेंस को रिलीज किया जाता है। अगर ये सब्सटेंस, ये सीमेंटिंग मटेरियल्स अच्छे तरीके से रिलीज ना हो, यानी सेरामाइड्स या फैटी एसिड्स का जो सब्सटेंस यहां पर पहुंच रहा है ये अगर अच्छी तरीके से नहीं पहुंचेगा तो गैप्स क्रिएट होने लगेंगे, जिसके कारण बैरियर फंक्शंस डिस्टर्ब हो जाएंगे और इसके भीतर कुछ फ्लूइड्स इकट्ठे हो जाएंगे, जिसके कारण इंटरसेलुलर एडिमा होने लगेगा और यह प्रॉब्लम हमें एक्जिमा में देखने को मिलता है। इसमें स्किन से कुछ फ्लूइड्स ऊज आउट होने शुरू हो जाते हैं। एक्जिमा के पेशेंट्स में इन्फेक्शन होने के चांसेस बहुत ज्यादा हो जाते हैं, क्योंकि ये ग्लू लाइक मटेरियल वहां पर नहीं होता है, इस वजह से एडिमा हो जाता है। सब, आ, कुछ फ्लूइड्स भी ऊज आउट हो सकते हैं और स्टेफाइलोकोकस का इन्फेक्शन काफी होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। तो इस पूरी प्रक्रिया को समझना है कैसे फैटी सब्सटेंस यहाँ पर रिलीज हो रहा है। यहाँ पर स्पाइनस सेल्स आपको दिखाई जा रही हैं। स्पाइनस सेल्स धीरे-धीरे ऊपर की ओर जाते हुए ग्रेनुलर सेल्स में बदल रहा है। ग्रेनुलर सेल्स तक पहुंचते पहुंचते इसके भीतर का जो लैमेलर बॉडीज है, ये सेल्स मैच्योर हो रहा है तो इसके भीतर का लैमेलर बॉडीज भी मैच्योर होगा और इसके भीतर आप देखें, इसके भीतर का जो फैटी सब्सटेंस है, सेरामाइड्स हैं, फैटी एसिड्स हैं, वो बाहर की ओर रिलीज किए जाने शुरू कर दिए गए हैं। इतना ही नहीं, इसके भीतर केराटिनाइजेशन की प्रक्रिया भी शुरू हो जाती, केराटिनो, केराटोहाइलिन ग्रेन्यूल्स भी हमें देखने को मिलते हैं। एक और प्रोसेस देखें, हमने यही पढ़ा ना, स्ट्रेटम स्पाइन, बेसल जो लगातार माइटोसिस के द्वारा डिवाइड करके ऊपर की ओर बढ़ती जा रही है, इसमें स्ट्रेटम स्पाइनोसम नेक्स्ट लेयर होगी। इसकी मैच्योरिटी का नया लेवल स्ट्रेटम स्पाइनोसम के रूप में होगा, जिसमें सेल्स के भीतर केराटिन के फाइबर्स और लैमेलर बॉडीज एक्युमुलेटेड मिलना शुरू हो जाएंगे। यही आगे चल करके और मैच्योर होंगे तो लैमेलर बॉडीज लिपिड्स को रिलीज करेगा, जबकि केराटिन फाइबर्स केराटोहाइलिन ग्रेन्यूल्स के रूप में नजर आने शुरू हो जाएंगे। तो अब देखें, ये ऊपर की ओर बढ़ करके स्ट्रेटम ग्रेनुलोसम के रूप में पहुंचता है। स्ट्रेटम ग्रेनुलोसम में केराटिनो, केराटोहाइलिन, जो कि यहाँ पर केराटिन फाइबर्स थे वो केराटोहाइलिन के रूप में, और यहाँ पर लैमेलर बॉडीज धीरे धीरे डाइजेस्ट होते हुए लिपिड्स को रिलीज करना शुरू कर देता है। हमने बात किया था स्ट्रेटम स्पाइनोसम के लेवल पर, स्ट्रेटम स्पाइनोसम के लेवल पर डेस्मोसोम्स के बारे में। डेस्मोसोम्स इस लेयर को एक दूसरे के साथ जोड़े रखने का काम करती है और डेस्मोसोम्स जो इंटरसेलुलर कनेक्शन है, इंटरसेलुलर जंक्शंस हैं, इसको बनाने के लिए तीन प्रोटीन्स काम करते हैं, डेस्मोग्लिन, डेस्मोकोलिन, डेस्मोप्लैकिन। इस तरीके से यहां पर तीन प्रोटीन्स होते हैं, डेस्मोग्लिन, डेस्मोकोलिन, डेस्मोप्लैकिन, जो डेस्मोसोम्स की स्ट्रक्चर को बनाने का काम करते हैं। और अगर ये डेस्मोसोम्स नहीं पाए जाएंगे, डेस्मोसोम्स नहीं होंगे, तो ये सेल्स जो इस तरीके से हेक्सागोनल शेप के नजर आ रहे हैं ये राउंड शेप के हो जाएंगे, सेल्स के बीच का इंटरकनेक्शन टूट जाएगा, ऐसा पेम्फिगस में होता है। इसी तरीके से कुछ मामलों में हम देखेंगे केराटिन का डिफेक्ट्स होने लगेगा, जिसके कारण केराटिनोसाइट्स फ्रेजाइल हो जाएंगी और केराटिनोसाइट्स बीच-बीच में टूटने लगेंगी, डेड उन, डेथ उनका होने लगेगा। ऐसा एपिडर्मोलिसिस बुल्लोसा सिम्प्लेक्स में होने की प्रक्रिया हम देखेंगे, आगे हम इसके बारे में पढ़ेंगे। इसलिए बेसिक लेयर्स के बारे में जानकारी होना चाहिए। मैंने बताया स्ट्रेटम ग्रेनुलोसम के बारे में, ल्यूसिडम कभी-कभी पाया जाता है और सबसे ऊपर की ओर स्ट्रेटम कॉर्नियम की लेयर होती है जो कि डेड सेल्स हैं, हार्ड प्रोटीन की इन्वेलप रखती हैं। चूंकि ये जो बाहर की ओर रिलीज कर रहे थे लैमेलर बॉडीज, उसी की वजह से ये काफी हार्ड होगी, न्यूक्लियस नहीं होता है और ये वाटरप्रूफ लेयर के रूप में पाए जाते हैं। इस पूरी प्रक्रिया में क्या-क्या चेंजेस हुए हैं उसको देखा जा सकता है। नीचे प्रोलिफरेट करके बेसल सेल्स ऊपर की ओर जा रही हैं, केराटिनोसाइट्स ऊपर की ओर जा रहा है और इसमें धीरे-धीरे करके मॉर्फोलॉजिकल चेंजेस हो रहे हैं, डिफरेंशिएशन होता जा रहा है और इस वजह से ऊपर की ओर जाते हुए इनमें तमाम तरीके के चेंजेस होते हैं। स्टेप वाइज बात को समझने की कोशिश करें तो स्ट्रेटम स्पाइनोसम में ड्रेन्स ग्रेन्यूल्स होते हैं जो ऑडलैंड बॉडीज कहलाते हैं। ये ऑडलैंड बॉडीज ही लैमेलर ग्रेन्यूल्स कहलाते हैं। ये धीरे-धीरे करके, अ, मॉडिफाइड लाइसोसोम्स हैं जो बाद में चल करके जैसे जैसे मैच्योरिटी बढ़ती जाएगी इसके भीतर के प्रोटीन्स और जो प्रो, अ, प्रोटीन्स नहीं, अ, जो फैटी एसिड्स हैं उसको रिलीज करने में मदद करते हैं। आगे चल करके हम देखेंगे अगर इंटरसेलुलर जंक्शन जो स्ट्रेटम स्पाइनोसम में बनता है उसमें डिफेक्ट आने लगे, यानी डेस्मोसोम्स में डिफेक्ट आने लगे तो कौन-कौन सी प्रॉब्लम होगा, और इनके बीच से कुछ सेल्स डैमेज होकर के डेड होने लगे तो क्या होगा। इतना ही नहीं, इनके बीच का जो ग्लू है वो समाप्त होने लगे तो क्या होगा। इसी की बेसिस पर तमाम तरीके की पैथोलॉजिकल कंडीशंस के बारे में हम चर्चा करेंगे।